नमस्कार दोस्तों, TATA STEEL की बहुत बड़ी न्यूज़ लगा रहा हूँ। पूरी जानकारी आपको दी जाएगी दोस्तों, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। टाटा ग्रुप की इस कंपनी ने किया मर्जर का ऐलान, जानिए निवेशकों का क्या होगा। सितंबर में ही TATA STEEL ने जानकारी दी थी कि उसकी योजना अपनी सात सब्सिडरी को मर्ज करने की है। इन सात सब्सिडरी में Tata Steel, long product, tin plate company, Tata Metaliks, TRF, Indian Steel and Wires, Tata Steel Mining और S and T mining company शामिल है। TATA STEEL लॉन्ग का TATA STEEL में मर्जर होगा। आज नतीजे जारी करने के साथ ही TATA STEEL के बोर्ड ने मर्जर को मंजूरी दे दी। बाजार को दी गई जानकारी के अनुसार TATA STEEL लॉन्ग के शेयरधारकों को 10 शेयर पर TATA STEEL के सड़सठ शेयर मिलेंगे। मर्जर को नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल ने 20 अक्टूबर को ही मंजूरी दे दी थी। इससे पहले TATA STEEL ने बाजार को जानकारी दी थी कि कंपनी की सात सब्सिडरी को अपनी कंपनी कंपनी में मर्ज किया जाएगा और ये मर्जर इसी वित्त वर्ष पूरे किए जाएंगे। कंपनी ने आज ही अपनी तिमाही नतीजे जारी किए हैं, जिसमें कंपनी घाटे में आ गई है। सात कंपनियों के मर्जर की योजना। सितंबर में ही TATA STEEL ने जानकारी दी थी कि उसकी योजना अपनी सात सब्सिडरी को मर्ज करने की है और ये मर्जर इसी वित्त वर्ष पूरा कर लिया जाएगा। इस सात सब्सिडरी में Tata Steel long product, tin plate company, Tata Metaliks, TRF, Indian Steel and Wires, Tata Steel Mining और S and T mining company शामिल है। सितंबर में दिए गए मर्जर प्लान के तहत TATA STEEL लॉन्ग प्रोडक्ट सड़सठ अनुपात दस, टिन प्लेट कंपनी तैंतीस अनुपात दस, टाटा मेटालिक्स उन्यासी दस अनुपात दस और टी ए आर एफ सत्रह अनुपात दस के रेशियो के साथ मर्ज की जाएगी। यानी मर्ज होने वाली कंपनी के साथ हर दस शेयर पर निवेशकों को दिए गए रेशियो के आधार पर TATA STEEL के शेयर जारी होंगे। कैसे रहे तिमाही नतीजे? जारी आंकड़ों के मुताबिक कंपनी को सितंबर तिमाही में छः हज़ार एक सौ छियानवे करोड़ रुपए का कंसोलिडेटेड कंसोलिडेटेड घाटा हुआ है, जबकि पिछले साल इसी तिमाही में कंपनी को एक हज़ार पाँच सौ चौदह करोड़ रुपए का मुनाफा हुआ था। वहीं कंसोलिडेटेड आय पिछले साल के मुकाबले उनसठ हज़ार आठ सौ सतहत्तर करोड़ रुपए से घटकर पचपन हज़ार छः सौ इक्यासी दशमलव नौ करोड़ रुपए रही। कंपनी का एबिटडा छः हज़ार साठ करोड़ रुपए से घटकर घटकर चार हज़ार दो सौ सड़सठ दशमलव सात करोड़ रुपए पर आ गया। कंपनी के मार्जिन भी लुढ़के हैं और पिछले साल के मुकाबले दस दशमलव एक प्रतिशत से घटकर सात दशमलव छः छः प्रतिशत पर आ गए हैं।
और दोस्तों अगर इस कंपनी के मर्जर के रिकॉर्ड डेट की बात करें तो इसका रिकॉर्ड डेट 17 नवंबर रहने वाली है।